हेलो गाईज अब तक मैंने आपको कितनी क्रूज जर्नीज दिखाई फूड दिखाया, क्रूज का इंटीरियर दिखाया, सब कुछ दिखाया, पूल दिखाया बट कभी मेरे पास ये मौका नहीं आया कि मैं आपको ये पूरा ब्रिच दिखा पाऊ बट इस वाली वीडियो में वर्चुली मैं आपके लिए इंडिया ज़ टॉप लग्शुरी क्रूज यानि के लिए कौडिलिय क्रूज का ब्रिच टूर मैं आपके लेकर आया हूँ और आपसे इतना ही कह सकता हूँ ऐसा कॉंटेंट शायद इंडिया में फर्स टाइम प्रड्यूस किया जा रहा है तो इस वाले व्लॉग को पूरा देखिए आखिर ये क्रूज इतना फ्लॉलेस कैसे कंट्रोल किया जा रहा है तो इस वाली वीडियो में मैं आपको इस वाल के साथ और एक लाइक के साथ इस वाले धमागेदार व्लॉग की शुरुवात करते हैं मेरा नाम है डूलेश और आप आप देख रहे हैं 200 जर्री आपको बता नहीं सकता कितना excited हूँ आपके लिए पूरा ब्रिज टॉर थोड़ा सा वॉल्यूम धीरे रखेंगे आप ये ज पर देख सकते हूँ हमारे साथ सिक्योर्टी सर मोजूद है जो हमको अब ब्रिच पर लेकर जा रहा है आगे यहाला आप तूर देखेगा यह सब में आप से कहा पहली बार और यह बहुत एक्स्क्लूसिव होने वाला है अब देखोगे मरीन एड्मिनिस्ट्रेटर्स ओफि कोड़िया क्रूज 11 डेक्स एराउं 700 केबिन्स टोटल अगर लेंध लंबा ही मैं आपको बता हूँ कुछ 700 फीट के आसपास पैसेंजर कैपिसिटी 1800 पैसेंजर्जर्स ओन बोर्ड और यह पूरा क्रूज इतना बड़ा लक्शरी क्रूज कहां से कंट्रोल किया जा रहा है यह है ब्रिज दिस इस कॉल्ड दब्रेन ओफ दिस क्रूज आपके लिए एक्स्क्लूसिफ अब मैं यह तूर यहां से शुरू करने जाहां आएगा और जैसा आप से कहां दिस इस फॉर्स ताइम आपके आपके लिए दिस राइट नाओ व एक एक करके हम कैपन से भी बात करेंगे फरस्ट ओफिसर से बात करेंगे जितने गैजट साब देख पा रहे हो जितने भी एकुप्मेंट्स हैं कोशिश पूरी करेंगे जितना भी आपको वर्चुली एक्स्प्रीन कर पाए बट आप भी समझ सकते हो व्सक्राइटी रिज तो हमारे साथ Mr. Clive मौझूद है जो यहाँ पर आपको आतादू navigating officer है और पूरे bridge का जो टूर हमको कराने जा रहे हैं वो यह कराने जा रहे हैं सबसे बहले आप से जानना चाहेंगे how long you have been into this cruise industry? cruise industry अभी briefly start किया है मैंने switch किया so यह ship मेरे को अभी चे महीन हो गया चे महीन हो गया चे महीन हो गया and पूरे sea life में it's been more than 10 years दस सल से ज्यादा हो गया I've been sailing और चे महीने में sir अभी तक experience in Cordelia पर कैसा राइस cruise पर बहुत अच्छा बहुत अच्छा say India Indian waters में sail करना that is a total different experience with with all people yes so it's a total different experience तो आईए अब यहां से टोर शुरू करने जा रहे हैं so one by one जो भी equipment आप देख रहे हो सब को हम explain करेंगे और कोशिश करेंगे जितना भी आपको बता आपा है shall we start sir yeah to start with this is the steering of the ship इससे जहां चलता है अभी इदर कोई नहीं है कोई चला नहीं रहा है क्योंकि ship आपी autopilot में आपको बताएगा यहाभी अपना ship का यह steering है इसको चलाने वाला भी look out कर रहा है उदर में जब port के अंदर जाता है बाहर जाता है हम लोग इसको hand steering में डालते है and then we have the quarter master who is steering the ship तो जब आप docking कर रहे हैं या out कर रहे हैं तो steering most useful है तो यह hand steering पर ही रहता है यहाँ पर मैं request कर रहे हैं पूरा equipment जगरा सर इक्प्मेंट जगरा आप दे सतें sir this is compass equipment this is gyro heading so gyro heading यह course हम लोग श्टेर कर रहे 154 so this is basically यह हम लोगो को यह course रखने का है यह chart पे draw किये जाते है and then we just follow the heading okay okay and this is I guess this is location I guess this is the magnetic compass okay this is gyro compass का repeater and this is your magnetic compass repeater अगर आप यहाँ देखोगे आप location देख सकते हो north, northeast, south, southwest आप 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 देखोगे यह location आपको यहाँ पर दिखाई देरी basically this is the heading so position आपको GPS से मिलेगा जो आपना chart पे, agdisk, radar पे सब पोजिशन अपना GPS speed है यह अपना speed log है जो पानी का speed है वो बताता है and our actual speed is speed over ground and यह बिना current का बिना कुछ कुछ drift का यह अपना speed है आप देखोगे तो 16 point right now it is showing 16.8 knots water speed हम बाता है water speed, yeah water speed is speed log normally speed through water बोलत है आपको okay आप देखे, आप देखे, आप यह गैजट्स देखे एक्टमेंट बेखे क्या आपना अपता यह आपना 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 ओनानी देखा हुआगा अबर देखे this you can see it in India so यह आपना stabilizes fins है, जब भी ship roll होता है तो हम लोग इसको spread करता है बाहर में and then it's stabilizes your ship, मतलब ship को मतलब एक moment में रखना ताकि rolling ना हो, year of feather में ज्यादा करकी use होता है so communication के लिए we use a VHF, VHF use करता है हम लोग, जो आभी channel 16 पे है दुनिया के जितने भी ships है वो channel 16 पे watch रखता है तो हम लोगों को किसी ship को contact करने के लिए, हम लोग इस पे call करता है and with the ship ship का name लेता है और सारे जो ship है channel 16 पे है तो हम लोगों को response करेगा यह VHF next अपना chart, this is very important फुराने जामाने में हम लोग paper chart use करता था, अभी यह सब electronic हो गया, यह electronic chart है अभी जैसे आप देख रहा है यह हम लोग route draw किया हुआ है, यह red line जो है हम लोग follow कर रहा है इसको और जो black line है, यह past track है यह हम लोग follow कर चुका है जो triangles देख रहे हैं, यह सारी ships यह आजू बाजू में है तो इसमें हम लोगों को continuous GPS speed मिल रहा है, और continuous ship का position मिल रहा है तो हम लोग अभी land से 26 nautical miles दूर है मतलब around 50 km हम लोग दूर है land से और इसके बारे में तो शायद आपने सुनाई होगा, this is radar जहाँ पर screen पर अगर आप देखोगे आज पास जितने ships है यह मैं कहूं जो objects है ship में पीछे, sir वो engine के पास जो radar लगा हुआ है नई, that is different, यह अपना उपर यहाँ पर deck पर दो scanners है continuously rotate हो रहा है and then they are sending echoes तो echoes को जो भी water surface पर जो भी मिलेगा it gets deflected वापस ship पर आजाता है and in this process वो calculate करता है यह कितना दूर है 1.23 इसका details पूरा यह इधर बताता है तो यह हम लोगों को मतलो कितना नजदी कोगा that is called a CPA 0.57 0.57 miles वो हम लोगों को नजदी कोगा कितने minute में होगा 12 minute में और कितना range पे है अभी 3.4 miles यह boat है So this is also very important equipment on the bridge यह यह जो system है this is very important this is used for collision avoidance correct कोई भी क्रूज में तक्राव ना हो कुछ इसा ना हो अब मैं आपको इंट्रूस कराने जा रहा हूं to the second officer Mr. Alex Hello to everyone, so just shortly about our watch keeping, I am second officer Alex I am in charge of the watch during this time on the bridge as you understand it's not possible to be 24 hours for captain on the bridge that's why he have representatives and the watch on the bridge is keeping 24 hours so that's why our watch is 12 to 4 a day and 12 to 4 at night time and we just hand over to another officers our watch so on the watch during this time supposed to be one person who is responsible to the captain who will take decisions and in case of any doubts to call the captain this is the rule for every bridge officer call the captain in any doubts better as some captain say you wake me up 10 times at night then you put me in prison one time yes and sir we would like to know how's your experience sailing in Indian waters yeah so for me it's very first time here in Indian waters what is impressed me it's a fishing boat traffic at night time there are very big density and they're bright like a Christmas tree and different light green white blue fishing nets blinking so at night time like beautiful but difficult to navigate we have to find the gap between them and to pass safely not only for us but for the fishing boats also correct and sir we would also like to know about the maximum operating speed of this cruise that this cruise can achieve actually we are not going with the maximum speed otherwise if we will have a wind or current against we will have a delay so that's why we're always calculating our cruise with some spare for the speed to increase in case of adverse wind adverse current to have a spare nautical miles of speed correct to increase yeah thank you thank you so much sir for your time you're well we have a call call came Empress see Mr. Clive is dealing with it I guess Indian Coast Guard there is a call to Cordelia Empress maybe something happened this is just a routine call just a routine call sir just a routine call sir just a routine call yeah so they normally randomly call some vessels and they take information about where the vessel is going from where it is coming how many passengers are there so this is just a routine call from the Indian Coast Guard so they are basically guarding our coasts you know yeah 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 second officer yeah third officer navigating officer yeah he's a good of yeah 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 hello everyone my name is Rajinder Singh and in his position as well my basic touches okay जो भी टारगेट जो भी टारगेशन में, जो भी टारगेशन में दिखता है, राइट हीज ईपने पोर्ट बिश्वर्ट बिएम में, फो मैं अपने दूटी ऑपिसर्स पो बताता हूं, कि हम लोग उढ़ उदर से नहीं जा सकते। इसके बाद में वो जहाज की पोईशन चेंज गरते हैं यह तो नविगेशन का पार्ट है और अगर हम लोग पोर्ट के अंदर जाते हैं या बहार निकलते हैं तो जो पॉटर मास्टर रहता है तो जो कैप्टन उनको ओर देता है कितने डिगरी पे जैसे आप देख रहे हो व इस मैं बेसिक दूटी जब हम बात करें लडबाग 1800 पैसेंजर्स ओन बोड है तो आप से जाना चाहेंगे सेफटी को कैसे हां पर मेक्शुर किया जाता है जब यह गुए दर राइट बात और जो पैसेंजर्स है वो सब सेफ हैं हम अपने रास्ते पर चलते रहें तो आप जो गुए और जो भी कैप्टन उनको बोलते हैं या फॉलो दे सेम पांथ और सपेशली इन दे नाइट जो डूटी रहती है जैसे है आप गुए आप पोडूटी अपिसर ने बता कि हमारे चारो तरफ रात को इस्पेशली फिशिग बोर्स रहती है तो हम लोग कैसे उसमे तो पहले ही हम लोग डिसीजन ले ले लेते हैं और किस साइड में जहाज को गुमाना तो अब ही राइट नौ आप भी देख सकते हैं विया सेलिंग तो करेंट्ली इस ओन दुटी तो इनको ज्यादा डिस्टर्ब नहीं करेंगी आप सुचिए इनको कितना एलर्ट रहना है अपने आसवास के रेडियस में कह लीजे कोई भी बोट वगरा दिखेगा तुरंत रडार वगरा पर वो सब दिख रहा है विसीबल है बट मैलोली आप कह लीजे मद तुरंत इनको रबोर्ट करना है तो थी थार्ड ओफिसर थार् वो हमारे प्रफिसर को शिप को हरूं कर सकते हैं तो मैं पहले इन डूटी ओफिसर को इन फॉर्म कर देता हूं तो वो चेंज दर डियरेक्शन ड्यूटीज कम आपको बता दूँ जो ड्यूटीज हैं इस ग्रूप वाइस हर ग्रूप में तीन लोग हैं तो राइट नौ जो अगर आप देख रहे हो शिफ्ट यह चार बज़े चेंज होगी तो इस ड्वेल्फ तो फॉर अब जो नेक्स्ट ग्रूप आएगा दाट फि Mr. Dennis I am trying to bring him on camera एक छोटा सा interview उनसे भी अगर हम बातचीत कर पाएं बट लेट सी है आप भी समझ सकते हो he is very busy guy तो मैं कोशिश कर रहा हूँ अगर उनको भी हम camera पिलना आपा है और उमीद है आपको यह पूरा जो bridge tour मैंने आपको दिखाया है यह सिर्फ और सिर्फ Cordelia टीम के वेसे possible हो पाया है तो वीडियो को like जरूर कीजेगा और जितना हो सके वीडियो को share कीजे उनसे मैं जितना क्रूज इस सेलिंग राइट नो तो उनको हम बिल्कुल भी डिश्टर्ब नहीं कर सकते हैं मानव चले यहां से बाहर चले है आगे थांकि सुमसर वन सहिए थांकि सुमसर थांकि सुमसर प्रिज टॉर यही होता है समाथ मानव एक्सपीरियंस कैसा रहा बहुती सही एक्सप कि हम क्रूज के ब्रिज के अंदर के अंदर हैं आम शॉर जो अभी कॉडिले भी आकर गयोंगे न उन्होंने भी शायद ब्रिज टूर अब तक नहीं किया होगा वर्चुली सोचिए विडियो को लाइक जरूर कीचेगा और शेर कीजिए उनके साथ जिनको क्रूज जरूनी है जिनको क्रूज पसंद है और यहां का वैदर मैं आख क्रूज की तो वाय भी आया डग है तो भास हसते रही है खाते रही है पी आरही है उनकी भाग पीच्रेראक करते रही है व्लोग कियसा लगा जरा कमेंट कर रहे बताईए चप्टेम सर से मैंने ट्राय किया है Mr.Danis right now he is busy आप भी समझ सकते हो please उनकी back-to-back shifts हैं तो आप भी समझ सकते हो फिर कभी try करेंगे कोई बात चीक है मिलते हैं आप से बहुत जल्द this is Dolish and this is Manav signing off from 200 journeys right now somewhere in Arabian Sea बड़ावर Manav कहीं तो हैं आप देखें ठंडी-ठंडी हावा चल रही है एक्टिविलिंग अराउंड डेरिटरी ऑफ करनाड़ येस सम्वेर अराउंड आप एक्टिवडीज वगरा चल रही है सब कुछ और बाकी क्रूज जितने व्लॉग्स हैं सब देखेंगा ज़रू लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा ठीक है बस लाल के लिए इतना ही